अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Kiffayat Jaffri। और कल जो मैंने वीडियो जहां तक मैंने छोड़ा था वारंटी को लेके, कल मैंने कंपनी की वारंटी बोली थी, लेकिन आज मैं बोलूँगा कि वारंटी के साथ साथ रूल्स क्या है, एक प्लम्बर कहाँ कहाँ पे गलती करता है, फिर कहाँ पे जाके इस कस्टमर को रोना पड़ता है। अगर आपके घर में भी कभी नल का ख़राब हो गया होगा या किसी चीज़ की प्रॉब्लम हो गई होगी, फिर जाके आप कंपनी वाले को कॉल करते हो, कंपनी वाला आपको सर्विस नहीं देता है, उसके पीछे क्या राज होता है ये मैं पहले एक्सप्लेन कर दूंगा, सबसे पहले की बात। और उसके साथ साथ मैं तमाम प्लम्बर भाइयों को रिक्वेस्ट करता हूँ आज कि ये सब गलतियाँ नहीं करना, ठीक है, ये सब गलतियाँ नहीं करना, क्योंकि गलती करने से ही इंसान सीखता है। लेकिन एक चीज़ मुझे आज आप लोगों को बोलना है, बताना है यहाँ पे कि मुझे, मैं खुद प्रोफेशनल प्लम्बर हूँ, माशाल्लाह हम सब प्लम्बर हैं, जितने भी मेरे देखने वाले हैं ज़्यादातर मेरे प्लम्बर भाई ही हैं। लेकिन अगर एक प्लम्बर की वजह से किसी को नुकसान हो जाएगा, क्या वो सही है? किसी एक धर्म में लिखा है कहीं पे कि वो चीज़ नुकसान किसी को देना सही है? बहुत सारे लोग मुझे जानते होंगे कि मैं था all Jammu and Kashmir plumbers association का चेयरमैन। एसोसिएशन मैंने बनाया, बना के मैंने छोड़ा। रीज़न क्या हुआ उसमें छोड़ने का ना छोड़ने का, वो बात यहाँ में मैं नहीं लाऊंगा। लेकिन एसोसिएशन से पहले मैंने गवर्नमेंट जॉब भी छोड़ा है, ये बात याद रख लेना, क्योंकि मैंने, मैं गवर्नमेंट जॉब कर रहा था, वो भी मैंने छोड़ा। अब अभी हूँ मैं साधारण सा इंसान आप लोगों के सामने। मेरी ज़िंदगी में सिर्फ दो चीज़ है अभी, अपनी फैमिली और आप। अब आप लोगों को क्या करना चाहिए वो आप लोग बोलोगे, क्योंकि मैं वो कुछ भी नहीं बोलूँगा कि आप लोगों को मेरे, मेरे साथ क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, वो आप लोग, वो आप लोगों को खुद पता चलेगा आगे जाके कि मेरा काम क्या है, मैं क्यों इतना बड़ा रिस्की लेके मैं निकला हूँ अपनी ज़िंदगी को रिस्की में छोड़ के और आप सारे प्लम्बरों को समझाने के लिए। लेकिन आप लोगों को क्या लगता है, बहुत सारे फेसबुक मैंने कमेंट्स देखे कि हम सब काम करते हैं, everyone is doing work but no one is doing perfect. अगर मैं ये बात कहूँ आप लोगों को तो बुरा लगेगा क्या? बेहतर ये चीज़ है कि जो मैं वीडियो बनाता हूँ मुझे नहीं पता कि कौन देखेगा आगे। जो रॉन्ग कमेंट करता है ना, सीधा पता चलता है कि इस बंदे के अंदर खामी है, क्योंकि इसने ये अपनी साइड लिया, इसको ये रियलाइज़ हुआ कि ये गलती मैं करता हूँ, इसलिए ये इसने अपने साइड लिया ये। तो ये चीज़, इन चीज़ों में ध्यान नहीं देना। आप लोग ये समझो कि सामने वाला बंदा कॉमन इंसान है और कॉमन इंसान की ही तरह आप लोग भी ट्रीट करो। आप लोग सीखने के साथ साथ बहुत कुछ सीखोगे।
क्योंकि मैं अपने वीडियोस में जब मैं प्लम्बर एसोसिएशन का चेयरमैन था तब मैं बोल रहा था कि plumber is the builder of nation. मैं उसी कोशिश में हूँ, कल को मुझे ये ना बोलना पड़े कि plumber is not builder of nation, क्योंकि मैंने वादा दिया है कि plumber is builder of nation. मैं उसी बिल्डर ऑफ नेशन को दिखा के रखूँगा कि प्लम्बर कितना बड़ा कारनामा कर सकता है। तो मैं वो चीज़ें अभी दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ अपने वीडियोज़ में। तो बहुत कुछ देखना भी है आगे, बहुत कुछ आप लोग देखते जाओ। और आज मैं उसी चीज़ को कंटिन्यू करूँगा कि कंपनी वाले को जब हम कॉल करते हैं तो Warentty हमारी क्यों नहीं होती है। अगर जो मैंने कल आप लोगों को बोला था 50 साल की Warentty, तो 50 साल की Warentty के बाद सिर्फ एक साल के लिए भी हमें Warentty नहीं मिलता है। उसके पीछे एक प्लम्बर ही होता है। जब लास्ट पे जब जांच पड़ताल करके फिर प्लम्बर के सर चढ़ता है वो। तो मैं कोशिश करता हूँ अपने साइड से कि किसी प्लम्बर के साथ चीट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब प्लम्बर जागरूक हो जाएगा ना, होशियार हो जाएगा, तो ये कंपनी वाला चीट नहीं कर सकता। इसने जो वादा दिया है Warentty का, इसको देना है। मैं इतना नीचे समुद्र में क्यों गया हूँ, इतना मुझे जिम्मेदारी क्यों मेरे सर पे है, कि मैं रह चुका हूँ इन चीज़ों में। मैं इस समंदर में उतरा हूँ पूरा ज़ीरो तक, मैंने इस ज़ीरो से देखा है इसके अंदर क्या है। तो अब मैं यहाँ पे खुली एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ किसी कंपनी को लेके भी, लेकिन मैं होशियार करूँगा, मेरी ड्यूटी है होशियार करना। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को करना है सब्सक्राइब और वीडियो को करना है लाइक और शेयर। फेसबुक पे देख रहे हो तो शेयर कर लो, और अच्छी क्वालिटी में वीडियो देखना है तो यूट्यूब पे जाके 4K में वीडियो देखो। आज मैं बताऊंगा कि प्लम्बर के अंदर क्या-क्या कमी होता है। फिलहाल मैं ये चीज़ें डिफाइन करता हूँ, उसके बाद जब मैं ये सारा चीज़ें समझा दूंगा तो मैं सिखा दूंगा कि असली प्रॉपर इंस्टॉलेशन क्या है जिसके अंदर Warentty रहेगा। उसके लिए आप लोगों को रहना होगा मेरे यूट्यूब चैनल मेरे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़ के, और इंशाअल्लाह रहमान आपकी काम की गारंटी पहले खुदा की, उसके बाद मेरी। तो फाइनल मैं आज यहाँ पे बोलूँगा कि एक कंपनी अगर पीपीआर कंपनी 50 साल की गारंटी करता है, Warentty करता है, तो फिर प्लम्बर जब काम करता है तो Warentty क्यों नहीं होता है। सबसे मेन गलती जो है, मेन गलती, अगर ये मानो मैं एग्जांपल देता हूँ, वन किसी एक कंपनी का नाम और इसी एक कंपनी का मशीन भी होना चाहिए, क्योंकि आप दूसरी मशीन से काम नहीं कर सकते हैं। नंबर टू, अगर ये एल्बो ये एल्बो आपने एक कंपनी का लगाया और एक कंपनी का आपकी पाइप भी होनी चाहिए, एक ही कंपनी का सारा मटेरियल होना चाहिए। मैं कंपनी का नाम नहीं लूँगा क्योंकि आप हमेशा एक बात याद रखना, मुझे कंपनियों से दुश्मनी नहीं है, बट स्पॉन्सर्ड वीडियो जब होगा मैं उसमें बोलूँगा कि ये वीडियो स्पॉन्सर्ड है किसी एक कंपनी का, तो वो होगा। क्योंकि जो वीडियो स्पॉन्सर नहीं है, जो मुझे स्पॉन्सर लेना ही नहीं है, वो फिर बाद की बात है, मैं ले लूँ स्पॉन्सरशिप किसी की या नहीं ले लूँ, वो बाद की बात है। फिलहाल मैं स्पॉन्सरशिप लेने के लिए तैयार नहीं हूँ, ना मुझे चाहिए स्पॉन्सरशिप किसी की, क्योंकि अभी मुझे बहुत कुछ सिखाना है, करना है, उसके बाद देखूँगा आगे। तो फिलहाल यहाँ तक आप लोगों को आया समझ इसके डिटेल में। इसके डिटेल पूरा अगर मैं डिटेल आप लोगों को समझाऊँ तो इसमें हमारे यहाँ क्या होता है, इस वारंटी को ख़त्म कौन करता है ये मैं बताऊंगा। वारंटी को ख़त्म करता है शॉपकीपर। वारंटी को ख़त्म करता है शॉपकीपर। क्यों करता है शॉपकीपर ख़त्म? हम जब इसको सामान लिखते हैं ना, एस्टिमेट कस्टमर को हम लिखते हैं एस्टिमेट, वो क्या करता है वहाँ से वो लाता है एल्बो किसी एक कंपनी का, टी लाता है किसी एक कंपनी का, पाइप लाते हैं किसी और कंपनी का। तो इसमें कौन सी गारंटी रहेगी, इसमें कौन सी वारंटी रहेगी, फिर कल को आप किस कंपनी को पकड़ोगे? पहली बात, पहली गलती। इसलिए आज के बाद आप लोग लगाओ कोई भी एक कंपनी, मैं नाम नहीं बताऊंगा, कोई भी एक कंपनी लगाओ, लेकिन उसी का एल्बो, उसी कंपनी का टी, उसी कंपनी का पाइप, उसी कंपनी का क्रॉसओवर। मैं फेसबुक पे देख रहा हूँ बहुत सारे चीज़, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऑनलाइन ही रहता हूँ, मैं एक्टिव रहता हूँ सोशल मीडिया पे, तो उन चीज़ों को देख के मैंने देखा कि इसमें क्या क्या मसला हो रहा है इस प्लम्बर के पीछे। क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अगर इस गरीब ने दस हज़ार रुपये का सामान लाया, इसको पचास साल की वारंटी है, इसको बराबर पचास साल वारंटी मिलना चाहिए। इसको बीच में कौन वारंटी ख़त्म कौन करवाता है, वो होता है ये शॉपकीपर, दुकानदार। इस दुकानदार से क्या लेना देना है ये भी मैं बताऊंगा। अब आप लोगों को करना क्या है, दुकानदार के साथ अपने एफिलेशन करना ही नहीं है। एफिलेशन अगर मैं बात करूं तो एफिलेशन क्या होता है कि दो रुपये चार रुपया, वो करना ही नहीं है, क्योंकि ऑफ ऑल हम सब इंसान हैं। उसके बाद मैं ज़ाती मुस्लिम हूँ, आप लोग अपने दिल जानता है आप लोगों का, तो आपको किस पे फ़ैत है वो आप जानते हो, मुझे इसमें नहीं पढ़ना है, क्योंकि मैं एज ए क्रिएटर हूँ, मेरे सामने कोई भी आ सकता है, मैं हर किसी के लिए हूँ। मुझे जो वीडियो बनाना पड़ता है मैं जर्नल के लिए बनाता हूँ, हिंदू, सिख, ईसाई, बुद्ध, अंग्रेज़, किसी भी के लिए।
तो मुसलमान, हर किसी के लिए। लेकिन मेरी कोशिश क्या है, इस गरीब को फ़ायदा होना चाहिए। ये फ़ायदा तब होगा जब आप और मैं जगे रहेगा, होशियार रहेंगे। तो एक गलत, दो गलती आप लोगों को मिली, अब तीसरी गलती, अब है तीसरी गलती। तीसरी गलती क्या है कि जो हम लोग पीपीआर मशीन जो हम इस्तेमाल करते हैं, जो हम पीपीआर मशीन इस्तेमाल करते हैं ना, तो उसका वोल्टेज जो होता होना चाहिए वो होना चाहिए 220। 220 पे क्या होगा उससे, उससे ये होगा कि मशीन का जो एलिमेंट होता है सामने का, ये जो एलिमेंट होता है, इस पे मैं एक वीडियो आपको सुफान बना के दे दूंगा आप लोगों के लिए कि मशीन के अंदर क्या होता है ये एलिमेंट सामने वाला। तो ये प्रॉपर हीट होता है। हीट होने के बाद जो पाइप हमारी होती है वो प्रॉपर जॉइंट पकड़ता है। तो हो गया ये चीज़ भी, 220 से कम नहीं रखना। इसके लिए अगर कुछ भी करना पड़ेगा ना, ट्रांसफार्मर, जनरेटर घर वाले से ले लेना। अब रही बात यहाँ पे चौथी गलती। चौथी गलती कुछ प्लम्बर्स आजकल करते हैं, गैस पे फिटिंग करते हैं। जब मुझे सीधी सी एक इंसानियत के नाते मुझे एक चीज़ पूछना है आज आपसे कि जब हम पावर पे चलाते हैं तो इसको यहाँ पे दो इंडिकेटर होते हैं, दो इंडिकेटर होते हैं। तो दो इंडिकेटर क्यों दिया है कंपनी ने? कंपनी, कंपनी किसी भी सूरत में अपने सर नहीं चढ़ाता है, तो हम लोग क्यों चढ़ाएंगे अपने सर? हम लोग क्यों चढ़ाएंगे अपने सर? ये इंडिकेटर जो होता है और यहाँ पे इसका थर्मोस्टेट का वो हैंडल होता है, तो हम क्यों लेते हैं अपने सर? इसके अंदर क्या टेम्परेचर रखना चाहिए ये भी मैं बताऊंगा आज। जब ग्रीन इंडिकेटर होगा तो that means कि अब हमारा टेम्परेचर पे मशीन हुई है पूरा। टेम्परेचर कहाँ पे बढ़ाना होता है, वो होता है यहाँ पे। कितना टेम्परेचर रहना चाहिए? कश्मीर की बात अगर मैं करूँ, आज जून जुलाई अगस्त में कम से कम कम से कम कम से कम रहना चाहिए 260, और विंटर में पूरा, विंटर में 320। अगर आप लोग गैस पे जलाने जाओगे तो वो तो 99 से ज़्यादा नहीं कर सकता है। अगर अब कर भी लिया, आधा घंटा घंटा रखा, वो इसको 500 तक भी ले सकता है, क्योंकि आग आग है, उसके उससे हमें इंडिकेट नहीं होगा। ऐसी समझी, मेन चीज़ ये है पीपीआर का। तो अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करोगे ना, ये गलतियां नहीं करोगे, मैं गारंटी करता हूं कि आप लोग Warentty लोगे कंपनी से। क्यों नहीं लोगे? इसके साथ साथ जब आप फिटिंग करते हो वहाँ पे हमारी कौन सी गलती होती है, ये सब गलती के बाद भी एक गलती और होती है जहाँ पे लास्ट में कंपनी पकड़ता है, नहीं जी हमारे हाथ से बाहर है काम, ये प्लम्बर ने गलती किया है। तो हम गलती क्यों कर रहे हैं? हम करेंगे ही नहीं गलती, वो है प्रोफेशनल। आप काम करते हो ना, मैं काम करता हूँ ना, जब मैं गलत नहीं करूँगा तो मैं कंपनी को कॉलर पकड़ के लाऊंगा, नहीं जी काम आपकी आपकी काम ख़राब है, आपकी पाइप ख़राब है, तब मैं बोलूँगा ना एज ए प्लम्बर या एज ए कस्टमर।
अब फिटिंग के टाइम हम लोग क्या गलती करती है, क्योंकि मैंने ये सब चीज़ देखा है, मेरे साथ ये रियलाइज़ हुई है। रियलाइज़ क्यों है वो मैंने आपको पहले ही बोला है। तो अब मैं वो गलती भी देखा, वो गलती क्या है, मान लिया ये हमारा फिटिंग है, ये हमने फिटिंग किया, प्रॉपर किया पूरा, लेकिन लास्ट पे हमने यहाँ पे टैंकी नहीं लगाया, हमने टैंकी इसका इंस्टॉल नहीं किया। तो टैंकी इंस्टॉल करने से पहले हमें क्या करना चाहिए फिर, इसके लिए इसको चेक करना है ना, पूरा चेक पूरा चेक करना है, क्योंकि मैन्युफैक्चरड चीज़ है, ये नेचुरल नहीं है, ये आर्टिफिशियल बनता है। मैन्युफैक्चरड मीन्स ये मशीनों से बनाया जाता है, ना कि खुदा का बना हुआ है कोई चीज़। जो चीज़ खुदा का बना हुआ होता है उसमें कमी नहीं रह सकता है, जो चीज़ इंसान बनाएगा उसमें गलती हो सकती है, क्योंकि इंसान से ही गलती होती है। कंपनी के रूल्स के हिसाब से अगर हमने टैंकी नहीं लगाया तो इसके लिए आता है हाइड्रोलिक पंप, तो इसके लिए आता है हाइड्रोलिक पंप। वो हाइड्रोलिक पंप से हमें इसको टेस्ट करना है, हर एक लाइन को। उसमें मीटर लगा हुआ होता है, वो आपको दिखाएगा कि कितने पॉइंट्स इसमें एयर गया है और उसके बाद इसमें कितना निकल गया है। अगर कहीं पे भी एयर उतर गया, सुई उसकी डाउन हो गई, that means अंदर से कहीं लीक है। अब शॉर्ट तरीका क्या बताऊं मैं आपको, सिंपल सी, जब तक टैंकी नहीं लगेगा इसके अंदर ना ही प्लास्टर कराओ और ना ही आप लोग टाइल लगवा दो, क्योंकि अगर उससे पहले कुछ होगा तो इंसान ठीक कर सकता है। ये चीज़ बड़े होशियारी से इन चीज़ों का ख्याल करना है, क्योंकि मैं अब आप लोगों को फिर से एक बार कहूँ कि मैं आप लोगों का दुश्मन नहीं हूँ, मैं किसी का भी दुश्मन नहीं हूँ। मैं इस नेशन को सेव करना चाहता हूँ, एक गरीब को अपना हक दिलाना चाहता हूँ। वो मैं वहाँ बाज़ार में लेके प्रोटेस्ट नहीं करूँगा, ना मैं प्रोटेस्ट करने से कुछ होगा मेरे से, लेकिन मुझे अपने पूरा कौम का दिमाग इसके लिए रेडी करना है, इनके हक इनके हक बताना है, आप लोगों को क्या राइट्स है, ये मेरा काम है। आप लोग कहाँ पे गलती करते हो, आप लोग फंस जाते हो, वो मेरा काम है, ठीक है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को करना है लाइक और करना है शेयर, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को करना है सब्सक्राइब। ये मेरी रिक्वेस्ट है आज।